Hello guys, welcome to quick information team. आज हम पढ़ने वाले हैं INDIAN LAND BORDER. आइए देखते हैं INDIAN LAND BORDERS को। देखिए, ये एक India का मैप है जो ministry of home affairs government of India द्वारा रिलीज किया गया है, जिसमें दिखाया गया है कि India कितने कंट्री से बॉर्डर शेयर करता है। पहला बॉर्डर हम शेयर करते हैं अफगानिस्तान के साथ, फिर चाइना के साथ, फिर भूटान के साथ, नेपाल के साथ, म्यांमार के साथ, बांग्लादेश के साथ, ऑफ कोर्स पाकिस्तान के साथ। और हमारी एक ह्यूज कोस्ट लाइन है 7516.6 किलोमीटर्स। इसकी लेंथ आपको याद करने की जरूरत नहीं है। आइए देखते हैं किस किस कंट्री से हम किस लेंथ का बॉर्डर, कितना बॉर्डर शेयर करते हैं। सबसे ज़्यादा हम बॉर्डर शेयर करते हैं बांग्लादेश के साथ, उसके बाद चाइना के साथ, फिर पाकिस्तान के साथ। सबसे हम कम शेयर करते हैं बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ। देखिए, दो कंट्री है जिस जिससे हम अप्रोक्सीमेटली सेम बॉर्डर शेयर करते हैं, लेस देन 100 किलोमीटर्स का डिफरेंस है। इसमें पूछ सकता है, सिंस बॉर्डर हमारा बहुत न्यूज में है चाइना के फेस ऑफ्स के कारण, तो इसमें पूछ सकता है कि क्या India ज़्यादा नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करता है या म्यांमार के साथ। तो India नेपाल के साथ ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है, लेस देन 100 किलोमीटर पर यस ज़्यादा शेयर करता है, और सबसे ज़्यादा बांग्लादेश के साथ शेयर करता है। देखिए, India का जो लैंड बॉर्डर्स है वो मुख्य तौर पे तीन पार्ट्स में, थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है, मेनली थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला line of actual control LAC, दूसरा LINE OF CONTROL LOC, और तीसरा इंटरनेशनल बॉर्डर्स, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में डिनोट करेंगे IB से। देखिए, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल 1962 के 62 के वार के बाद चाइना ने LAC को यूनिलेटरली डिक्लेयर कर दिया था। यूनिलेटरल मीन्स होता है एक तरफा। LAC is not a permanently demarcated border and is longest pending border dispute between two countries in the world. देखिए, LAC जो है वो परमानेंटली डिमार्केटेड बॉर्डर नहीं है और ये दो देशों के बीच सबसे बड़ा बॉर्डर का विवाद है। इसकी कुल डिस्टेंस है 4056 kilometres. LAC has no fence because exact location is not known. This is the only dispute. LAC के पास कोई फेंस नहीं है क्योंकि एग्जैक्ट लोकेशन नोन नहीं है। जैसे आप देखेंगे हमारा बॉर्डर जो है पाकिस्तान के साथ, चाहे वो कश्मीर में हो, पंजाब में हो या फिर किसी भी रीजन में हो, वो परमान-, वो डिमार्केटेड है, भले परमानेंटली हो या टेम्पररी हो, पर डिमार्केटेड है और वहां पे फेंसिंग है। पर चाइना के साथ ऐसा नहीं है क्योंकि परमानेंटली डिमार्केटेड बॉर्डर नहीं है। आइए देखते हैं MANAGEMENT OF LAC. LAC के मैनेजमेंट के लिए टेल एंड टेल साइंस का यूज होता है। 4 tell and tell signs are used by Indian troops. 4 tell and tell signs हैं जो इंडियन ट्रूप्स यूज करते हैं। पहला ब्रेड, दूसरा बिस्किट, तीसरा बीड़ी, चौथा स्टोन्स।
Indian and Chinese troops use tell and tale signs and drop these items near LAC while patrolling. Patrolling करते समय इंडियन और चाइनीज ट्रूप्स जो हैं इन आइटम्स को, एक जो टेल एंड टेल साइंस हैं उनको LAC के नियर ड्रॉप कर देते हैं। Since there is no permanent demarcation of the border, this can lead to conflict. Since वो LAC का कोई परमानेंट डिमार्केशन नहीं है, इसके कारण कॉन्फ्लिक्ट्स होते रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल 2017 में 73 डेज का डोकलाम कॉन्फ्लिक्ट और करंटली 2020 में लद्दाख और नाथुला का कॉन्फ्लिक्ट। आइए देखते हैं LAC को मैप पे। देखिए अक्साई चीन ये पार्ट जो इलीगली ऑक्यूपाइड है चाइना द्वारा, 1962 में जब हम वार को हारे थे उसके बाद चाइना ने अक्साई चीन को इलीगली ऑक्यूपाइड कर लिया। अक्साई चीन हमारा India का अभिन्न अंग है। आइए देखते हैं LAC को। LAC जो है ये लाइन है जो कि लद्दाख और अक्साई चीन, चीन को डिमार्केट करता है, अलग करता है। पर ब्रॉडर वे में LAC को हम पूरा India और चाइना के बॉर्डर को मानते हैं। देखिए LAC को तीन पार्ट्स में डिवाइड, डिवाइड किए गए, किए हैं हम लोग for management issue, defence management के लिए। पहला वेस्टर्न सेक्टर, दूसरा मिडल सेक्टर और तीसरा ईस्टर्न सेक्टर। कुछ पॉइंट्स हैं जिसे आपको रिमेंबर करना होगा। पहला, काराकोरम ट्रैक्ट और Shaksgam, Shaksgam valley was illegally ceded to China by Pakistan in 1963। Shaksgam valley को पहले मैप पे देख लीजिए, काराकोरम रेंज या काराकोरम ट्रैक्ट है। इस पार्ट को पाकिस्तान ने चाइना को 1963 में बेच दिया था और इसे India क्लेम करता है सिंस ये हमारे जम्मू कश्मीर का पार्ट है। ठीक, दूसरा, LAC passes through 4 states and 1 union territory. एक यूनियन टेरिटरी लद्दाख और 4 स्टेट्स हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश से LAC जो है line of actual control cross करता है। डिफेंस मैनेजमेंट ऑन LAC. देखिए LAC को 3 पार्ट्स में डिवाइडेड था, हमने पहले ही देखा था कि LAC 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला वेस्टर्न सेक्टर, दूसरा सेंट्रल सेक्टर और तीसरा ईस्टर्न सेक्टर। देखिए वेस्टर्न सेक्टर में India के तरफ से ITBP Indo Tibetan border police और चाइना के तरफ से PLA। सेंट्रल सेक्टर में India के तरफ से SFF special frontier force और चाइनीज साइड से PLA और ईस्टर्न सेक्टर में इंडियन आर्मी और असम राइफल्स और चाइनीज साइड से PLA। आप देख रहे होंगे कि India में ITBP, SFF, आर्मी और Assam rifles different, different company के ट्रूप्स, अ, LAC को गार्ड करते हैं, पर चाइना के तरफ से सिर्फ people liberation army, people's liberation army ही गार्ड करती है। देखिए पीपल लिबरेशन आर्मी जो है एक पार्टी की आर्मी है जो पार्टी को सर्व करती है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को।
इसी के साथ LAC हमारा खत्म होता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है अब LOC, line of control. 1947 में हमारा पहला इंडो पाक वॉर हुआ था ऑन इशू ऑफ कश्मीर, जो एक ही इशू है पाकिस्तान का कश्मीर, उसी पे 1947 में वॉर हुआ था, जो कि खत्म हुआ, जिसमें जो खत्म हुआ कराची एग्रीमेंट 1948 से। वहां पे एक लाइन, एक लाइन जहां पे दोनों देश की फोर्स थी उसको डिक्लेयर किया गया सीज फायर लाइन, और इसे एक टेम्पररी एग्रीमेंट माना गया या टेम्पररी अरेंजमेंट माना गया सीज फायर लाइन को। फिर 1971 में एक और वॉर हुआ जो कि ईस्ट पाकिस्तान के लिए हुआ और ईस्ट पाकिस्तान लिबरेट होके बांग्लादेश बना, नई कंट्री का जब जन्म हुआ बांग्लादेश। इसमें जो सीज फायर लाइन था उसको रीनेम करके लाइन ऑफ कंट्रोल कर दिया गया LOC, और LOC का टोटल डिस्टेंस है 740 किलोमीटर्स। LOC के हम मैप पे देखते हैं, देखिए ये इंडियन, India का एक मैप का पार्ट है, टॉप मोस्ट पार्ट है, जिसमें हम जम्मू कश्मीर और लद्दाख के मैप को देख रहे हैं। ये देखिए, ये हमारा पूरा जम्मू कश्मीर का मैप है। ये जो पार्ट है वो पीओके है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, और ये हमारा कश्मीर है और लद्दाख है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख है। ये जो लाइन जो डिवाइड करता है, यही 1948 में इसी को हमने कराची एग्रीमेंट में माना था सीज फायर लाइन, और सेम लाइन को 1972 में हम लोग मान लिए LOC, ठीक है, शिमला एग्रीमेंट के द्वारा। और यहाँ पे सियाचिन भी है। सियाचिन के लिए एक बॉर्डर है actual ground positioning line A G P L. इसके कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। इसमें पर डे एक सोल्डर, सोल्जर का खर्च 3 करोड़ रुपीस आता है और एवरी डे एक यहाँ पे कैजुअलिटी हो जाती है। कैजुअलिटी का मेन रीजन है यहाँ का टेम्परेचर, यहाँ का इन्वायरमेंट। समर टेम्परेचर यहाँ पे होता है minus forty five degree Celsius. Since altitude इतना ज़्यादा है, ऊंचाई इतनी ज़्यादा है कि वहाँ पे टेम्परेचर बहुत कम रहता है और विंटर में माइनस वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस जाता है। AGPL लाइन जो है N J nine eight four two से इंदिरा कोल तक जाता है। आइए इसे मैप पे देखते हैं, आपको समझ में आएगा। देखिए ये एक जम्मू कश्मीर का मैप है, ये जो आप मैप देख रहे हैं यहाँ पे, और इसका इस पार्ट को हम लोग इनलार्ज किए गए हैं, इनलार्ज किए हुए हैं। ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख का मैप में इस पार्ट को हमने इनलार्ज किया हुआ है, इनलार्ज किया है। देखिए ये जो लाइन जा रहा है रेड कलर में आप जो देख रहे हैं, ये है हमारा LOC line of control. ये यहाँ तक गया और एक पॉइंट रीच किया, एक जगह प्लेस रीच किया जिसका नाम है N J nine eight four two. यहाँ से जो ऊपर की तरफ ये जो लाइन जा रहा है, ये मेरे कर्सर के साथ, इसको हम लोग बोलते हैं AGPL। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है AGPL, और ये खत्म होता है इंदिरा कोल पे। यही देखिए सियाचिन ग्लेशियर है।
एक बार हम डिफरेंस देख लेते हैं LAC और LOC का। LAC जो है अक्साई चीन, जो हमारा इंडियन टेरिटरी है जिसको चाइना ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है, और लद्दाख के बीच जो डिमार्केट करते हैं उसको LAC बोलते हैं। और बॉर्डर व्यू में हम पूरे इंडियन इंडो चाइना बॉर्डर को LAC बोलते हैं। और जो पीओके, जो कि हमारा ही स्टेट है, हमारा ही पार्ट है जम्मू कश्मीर का, और जम्मू कश्मीर को जो डिवाइड करता है उसको हम लोग बोलते हैं LOC. ठीक है, यहाँ पे एक पॉइंट देख रहे होंगे, दौलत बेग ओल्डी हाईलाइट किया गया है। आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि दौलत बेग ओल्डी क्यों में, क्यों न्यूज में है। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है इंटरनेशनल बॉर्डर IB। IB देखिए, जैसे एक परमानेंटली डिमार्केटेड बॉर्डर होता है और ये एक जोन ऑफ पीस है। आप फॉर एग्जांपल LOC जो पाकिस्तान के साथ हमारी बॉर्डर है और LAC जो चाइना के साथ बॉर्डर है, ये देखिए ये दोनों ये टेम्पररी अरेंजमेंट है, अनडिमार्केटेड है। जैसे LAC अनडिमार्केटेड है, LOC टेम्पररी अरेंजमेंट है, पर जो IB होता है वो परमानेंटली डिमार्केटेड होता है। आप LOC पे देखते हैं कितने सीज फायर वायलेशंस होते हैं, LAC पे देखते हैं आप कॉन्फ्लिक्ट्स होता है, पर जो इंटरनेशनल बॉर्डर होता है वो रिलेटिवली जोन ऑफ पीस होता है। ठीक, India और पाकिस्तान दोनों उस समय जब India आजाद हुआ था उस समय दो पाकिस्तान था, एक ईस्ट पाकिस्तान एक वेस्ट पाकिस्तान। वेस्ट पाकिस्तान जो मॉडर्न डे पाकिस्तान है और ईस्ट पाकिस्तान जो मॉडर्न डे बांग्लादेश है। इन दोनों के बीच का जो बॉर्डर था वो सर रेडक्लिफ ने ड्रॉ किया था 17 अगस्त 1947 को। पाकिस्तान एक और इशू रेज करता है, जो India और पाक बॉर्डर है उसको पाकिस्तान वर्किंग बॉर्डर कहता है, पर India इसे वर्किंग बॉर्डर नहीं कहता है, India इसे इंटरनेशनल बॉर्डर कहता है। आप समझिए वर्किंग बॉर्डर क्या होता है। वर्किंग बॉर्डर दो स्टेट्स के बीच के बॉर्डर जो होता है उसे वर्किंग बॉर्डर बोलते हैं। जैसे पंजाब और हरियाणा का जो बॉर्डर है उसको हम वर्किंग बॉर्डर मानते हैं, ठीक, पर India पाकिस्तान के बॉर्डर को हम वर्किंग बॉर्डर नहीं मान सकते क्योंकि ये इंटरनेशनल बॉर्डर है, परमानेंटली डिमार्केटेड है और ये कोई दो स्टेट नहीं है। नेक्स्ट आइए देखते हैं हम रेडक्लिफ लाइन को मैप पे। देखिए ये लाइन और ये लाइन, इस समय ये जो बांग्लादेश आपको दिख रहा है ये वो ईस्ट पाकिस्तान था। इन दोनों लाइन को रेडक्लिफ लाइन बोलते हैं। इसी के साथ हमारा वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video. आप हमें चाहे तो इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं at the rate I Q team से। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट करें कमेंट बॉक्स में। कंटेंट को लाइक करें अगर आपको अच्छा लगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.